हेलो एवरीवन, तो गाइस आप सबका स्वागत है आपके चैनल 4 you Recipes में। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गाजर के अचार की रेसिपी, पर बिना सरदर्दी वाला। ऐसा नहीं है कि इसके लिए आपको मौसम का हाल देखना पड़ेगा कि भाई मौसम विभाग से सूचनाएँ चाहिए आपको कि हाँ भाई आज धूप निकलने वाली है कि नहीं, और तीन तीन दिन तक अचार को सुखा रहे हैं, ऐसा झंझट नहीं है। जैसे भाई कभी भी हो जाता है कि हम घर में छोला भटूरा बना रहे हैं, कुछ स्पेशल सा बना रहे हैं, उसके साथ में गाजर का अचार हो तो मज़ा आ जाता है। तो आपको इंतज़ार करने की ज़रूरत ही नहीं है, फटाफट बन जाता है, एकदम से बनाते ही आप इसको खा सकते हैं। तो फटाफट आ जाओ, शुरू करते हैं बहुत ही मस्त सी और बहुत ही टेस्टी सी अचार की रेसिपी को बनाना। तो अब गाजर का अचार बना रहे हैं तो गाजर चाहिए, तो यहाँ पे मैंने ले ली आधा किलो गाजर। इनको मैंने धो लिया है। धोने के बाद में आपको उसको सुखाने की ज़रूरत नहीं है, पर मेरी ये जो गाजर है ये निकली समझदारी अपने आप ही सूख गई, कोई बात नहीं, आपको ज़रूरत नहीं है। अगर आप पूछो कि हम ऑरेंज वाली जो गाजर आती है ना दूसरे वाली, वो ले सकते हैं, आप ले सकते हो, पर उसका स्वाद इतना अच्छा नहीं आता जितना इसका आता है। अब हम क्या करेंगे, मैंने इसको छील लिया है और इसकी जो ऊपर से सर है, सर नहीं मतलब ऊपर से काट दिया और उसकी चोंच काट दी है। अब इस गाजर को मैं चार हिस्सों में काटूंगी, पर जो नीचे की पूंछ है ना, पूंछ नहीं मतलब पूंछ है, उसे दो हिस्सों में ही काटेंगे, क्योंकि वो पतली होती है ना। ज़्यादा अगर पतला पतला काटोगे आप इसको गाजर को तो फिर वो ज़्यादा गल जाएगी, वो हमें नहीं चाहिए। अगर कभी आपको ऐसा लगता है कि आप गाजर लेके आ गए हैं और गाजर खाने में थोड़ी कड़वी सी लग रही है, ऐसा होता है जब शुरुआत में गाजर आना ही शुरू करती है ना मौसम में, तो उसमें कड़वापन होता है। तो आप क्या करो, इसके जो बीच का हिस्सा होता है इसकी वजह से कड़वापन बनता है, तो जो पीले वाला हिस्सा है इसको हटा के और अलग कर दो, हो गया आपका काम। जो पतलू सी गाजर थी उसके तो हमने चार हिस्से कर लिए थे, पर ये जो मोटू सी गाजर है इसका क्या करें, अब इसके क्या करेंगे हम, इसके आठ हिस्से कर लेंगे ऊपर की तरफ से, जिससे ये अच्छे से गल पाए, क्योंकि अगर मोटे पीसेस ज़्यादा होंगे तो वो भी अच्छे से नहीं गल पाएंगे। अब हम दरदरा पीसने के लिए एक मसाला बनाने वाले हैं। उसके लिए हमें चाहिए यहाँ पे मेथी, मेथी नहीं मेथी, मेथी ले लिए, ये ले लिए मैंने आधा चम्मच यानी कि हाफ टी स्पून। और ये ले रही हूँ मैं पीले वाली सरसों। अगर आपको ये ना मिले तो आप वो भी ले सकते हैं, राई भी ले सकते हैं या फिर काली सरसों जो आती है वो भी ले सकते हैं, पर उनसे थोड़ा सा कड़वापन आ जाता है, तो इसीलिए मैं ये ले रही हूँ। ये ले रही हूँ मैं पाँच टीस्पून, यानी कि जो घर वाली ये चम्मच है इस तरीके से अगर इसको भरें तो ये पाँच चम्मच मैं ले रही हूँ। और जो ये पीली सरसों आती है, ये जो अचार बनते हैं अचार में सबसे ज़्यादा यही डाली जाती है। तो अब हम इसमें डाल रहे हैं सौंफ, और ये हम डाल रहे हैं ढाई से तीन चम्मच, आपकी मर्ज़ी है। अभी इन मसालों को हमें पीस लेना है दरदरा, तो मैं मिक्सी के जार में इसको डालूंगी। और उसके बाद मैं क्या करूँगी, मिक्सी चलाई बंद की, चलाई बंद की, यानी कि लगातार आपको मिक्सी चला के नहीं रखनी है, वरना ये पतले हो जाएंगे, बिल्कुल बारीक पाउडर हो जाएगा इनका। तो ये मैंने पीस लिया और आप देख सकते हैं ये है बिल्कुल मस्त, बिल्कुल बढ़िया दरदरा।
ये दूसरा मसाला तैयार कर रहे हैं तो आधा चम्मच ले लिया यहाँ पे सौंफ और अब लेंगे हम इसमें राई राई लेंगे हम आधा चम्मच। तो राई को यहाँ पे पहचानने की कोशिश करो, ये होती है लाल लाल सी थोड़ी थोड़ी सी और इसके जो दाने होते हैं वो छोटू छोटू से होते हैं। जो सरसों के दाने होते हैं वो होते हैं मोटू मोटू से और थोड़े से काले होते हैं, तो ये थोड़ा सा अंतर हो जाता है, ये टेस्ट में ज़्यादा अच्छी लगती है। तो ये यहाँ पे मैं डाल रही हूँ हींग, ये डालेंगे हम तीन चुटकी, हल्दी डालेंगे हम इसमें आधा चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच से कम या एक चम्मच आप डाल सकते हो, और ये सिर्फ रंग के लिए होता है, ये तीखा नहीं होता, तो अपने हिसाब से डालना। और ये है कलौंजी, जिसे ऑनियन सीड्स भी बोलते हैं, ये ले लिया मैंने एक चौथाई चम्मच यानी कि वन फोर्थ टी स्पून। अब ले लिए यहाँ पे एक मोटू सी, मतलब मोटू नहीं मतलब भारी तले की कढ़ाई ले ली है, सारी चीज़ों को मोटू कहने की आदत हो रही है। तो इसमें डाल दिया मैंने चार बड़े चम्मच तेल, फोर टेबल स्पून तेल है सरसों का तेल। अगर आपके पास ये नापने वाली चम्मच नहीं है तो घर वाली चम्मच के हिसाब से आप दस से ग्यारह चम्मच इसमें डाल सकते हैं तेल सरसों का। और गैस को कर दिया हाई से थोड़ा सा कम, और दो मिनट हो गई है इसको गर्म होते होते, और गैस को मैंने कितना कर दिया, बिल्कुल कम कर दिया और कम से बस थोड़ा सा ज़्यादा कर दिया है। और इस टाइम पे जो ये मसाले थे ना, जो हमने पीसे नहीं थे, ये वाले मसाले डाल दिए। इनको सिर्फ हमें पंद्रह सेकंड के लिए भूनना है और तेल भी हमारा ज़्यादा गर्म बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि सिर्फ दो मिनट के लिए मैंने तेल को गर्म किया था, बहुत हल्का गर्म था। तो इससे क्या होगा, जो आपका मसाला है वो जलेगा नहीं, बढ़िया तरीके से बस सिक जाएगा, फ्राई सा हो जाएगा। अब इसको अच्छे से हम मिला देंगे। अगर आपको ये लगे कि सरसों के तेल में यार हमें तो बड़ी खुशबू सी आती है, तो क्या करें, अभी बताती हूँ। उससे पहले हम इसमें डाल देते हैं नमक। ये सफ़ेद नमक है खाने वाला, ये दो चम्मच डालना है, तो एक चम्मच मैंने यहाँ पे डाल दिया। अब यहाँ पे जो मसाले जो हमने कूटे थे दरदरे, वो भी डाल देंगे। अगर आपको सरसों के तेल में से खुशबू आती है तो उसकी खुशबू हटाने के लिए क्या करो, गैस पे रखो उसको, तेल को गर्म करो, जब उसमें धुआँ उठ जाए गैस बंद कर दो और उसको पूरी तरीके से ठंडा कर लो। ठंडा करने के बाद में जिस तरीके से मैंने कढ़ाई में तेल डाला, हल्का तेल गर्म करके उसमें मसाले भूने, उसी तरीके से आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच जो नमक है वो भी डाल दिया। अब हमें इसको पकाना है। तो ये देखो मसाला कितनी बढ़िया तरीके से लग गया इसके ऊपर। तो पकाने के लिए मैं क्या कर रही हूँ, एक सूती कपड़ा ले लो, कॉटन का कपड़ा ले लो, इस तरीके से ढक के उसके ऊपर हम रख देंगे प्लेट। ये मैं क्यों कर रही हूँ, भाप बनेगी जब हम इसको पकाएंगे तो भाप बनेगी, तो भाप की जो बूंदें हैं, पानी की बूंदें, वो गाजर के अचार में ना चली जाएं, उसके लिए मैंने इसको ढक दिया इस तरीके से। तो वो भाप बनेगी ज़रूर, पर वो जो कपड़ा है वो उसको सोख लेगा। तो अब इसको सात से आठ मिनट के लिए हम इसी तरीके से लो से थोड़ी सी ज़्यादा आंच पे पकाएंगे, यानी कि बिल्कुल कम से थोड़ी सी ज़्यादा आंच पे। अब इसको पकाते पकाते हो गई है सात आठ मिनट और अब इसको चेक कर लेते हैं कि ये तैयार हुआ कि नहीं हुआ, कैसा होना चाहिए ये तैयार। तो देखो चमचे से मैं काट रही हूँ तो थोड़ा सा टाइट कटना चाहिए, कट रहा है ना टाइट, ऐसा नहीं है कि चमचा लगाया और ये मर गया, ठीक है। तो इसका यही पहचान है कि आप गाजर अचार है वो थोड़ा सा टाइट होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप उसको हाथ लगाओ बिल्कुल मुलायम सा हो, सब्जी थोड़ी ना बनानी है आपको, नहीं ना।
अब इसको होने देते हैं ठंडा अचार को, और जैसे ये ठंडा होगा हम इसमें डालेंगे विनेगर, यानी कि सिरका डालेंगे तो सफ़ेद वाला सर, सिरका डाल लो, या एप्पल साइडर विनेगर आता है वो डाल लो, और कुछ ना ही मिले तो फिर नींबू तो जिंदाबाद है ही। नींबू आप डेढ़ नींबू ले लो और तीन चार जो चम्मच है नींबू के रस की छान के और वो डाल सकते हो। इससे क्या होता है कि खट्टापन सा आ जाता है जब अचार में, तो उसका टेस्ट बढ़ जाता है और ज़्यादा। पर अगर आप डालते हैं विनेगर, तो विनेगर डालने से क्या होता है कि इसका थोड़ा उम्र बढ़ जाती है, इसकी थोड़ी सी एज बढ़ जाती है जो आपका अचार होता है। पर नींबू डालने से ऐसा कुछ नहीं होता है, बस उससे थोड़ा सा खटास आ जाता है और आपका अचार टेस्टी हो जाता है। तो यहाँ पे देखो कितना बेहतरीन अचार है, इसके ऊपर मसाले की ज़रा ज़रा सी आपको कोटिंग दिखाई दे रही होगी और ये कितना जूसी बना है हमारा जो अचार बना है। अब मैं आपको दिखाती हूँ उसको तोड़ के। ये देखो जब मैं इसको दबा रही हूँ तो ऐसा नहीं है कि ये दब के और मर गया बिल्कुल और ये टूट गया, ऐसा नहीं है। ये देखो थोड़ा सा क्रंची होना चाहिए, थोड़ा सा टाइट होना चाहिए कटने में। तो इसीलिए मैंने कहा था कि जो आपकी गाजर है वो बारीक नहीं काटनी है आपको और बहुत मोटी भी नहीं काटनी है। ये देखो ये बारीक गाजर थी, तो जैसे मैंने इसको दबाया तो ये कैसे टूट गई, जैसे सब्जी बनाई हो हमने, तो सब्जी नहीं बनानी है ना हमको। तो जूसी सा अचार बनके तैयार है, अभी के अभी आप इसको खा सकते हैं, कोई इंतज़ार इंतज़ार नहीं करना। और छोले भटूरे के साथ तो गजब, माइंड ब्लोइंग जिसे कहते हैं, उतना मस्त लगता है ये। अगर कभी ये लगे कि आपको गाजर का अचार हमारा थोड़ा कच्चा सा लग रहा है तो उसको पका लो थोड़ा सा, हो गया काम। पर अगर आपने उसको ज़्यादा पका दिया तो हो गया आपका सत्यानाश, फिर कुछ नहीं कर सकते, फिर सब्जी समझ के आंख बंद करके खा लेना, ठीक। अगर आपको इसको रखना है दो तीन दिन के लिए, सर्दियों में अगर सर्दी का टाइम है तो आप तीन दिन के लिए भी इसको बाहर रख सकते हैं, फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। पर अगर आप इसको फ्रिज में रख रहे हैं, गर्मियाँ हैं या आपको उसको थोड़ा सा लंबे टाइम के लिए चलाना है, अगर आप इसको फ्रिज में रखते हैं तो ये दस दिन के लिए चल जाता है। और अगर आप इसको विनेगर डाल के रखते हैं तो वो दस दिन से भी थोड़ा ज़्यादा चल सकता है। अगर आप इसको फ्रिज में रख रहे हैं तो आपको उसको ढकना नहीं है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, बहुत आसान है, बड़ा फटाफट बन जाता है, टेस्ट में बहुत बेहतरीन है। तो अगर आपको ये प्यारी सी रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना, अपने प्यारे से कमेंट करना। अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आती है, कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, कोई बात नहीं, आप वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हो, पर कमेंट करके बताना कि आपको क्या पसंद आया, क्या पसंद नहीं आया, तभी तो मुझे पता चलेगा। तो एंजॉय कीजिए बहुत ही प्यारी सी recipe. Till then take care, enjoy and bye bye.